सबसे पहले रोख करते हैं करनाटक का जहांपर सियासी संकट गहराया हुआ है कॉंग्रोस जीडियेस गर्बंधन सरकार का संकट गहरा चुका है शनिवार को 13 विधायकों ने स्तीफा देने के बाद आप उन्हें मनाने की कोशश की जा रही है हलाकि इस पिता दें आपको कि बागी विधायक सब सामने आए और उनका कहना था कि वो हर हाल में स्तीफा देंगे साथी ये भी कहा कि बीजेपी में शामिल होंगे यानि मानने को तयार नहीं है बागी विधायक अलाकि इससे पहले इनहीं विधायकों ने कहा था कि वो सरकार के कामकाट से नाखुश है इस वज़े से वो इस्तिफा दे रहे हैं बीजेपी के साथ उनका कोई ना समझोता है ना वो जाएंगे लेकिन अब सभी बागी विधायक सामने आएं और मीडिया से बात्चीत में उनके कहा कि स्तिफा देंगे और बीजेपी में शामिल होंगे बागी विधायक मानने को तयार नहीं साफ कर दिया है कि स्तिफा दे कर रहेंगे और बीजेपी में शामिल होने की बात स्विकार कर लिए स्टीफा देने के साथ ही करनाटक सरकार संकट में आ जाएगी अधर बीजेपी मेहल चल है और खबरे हैं कि सरकार बनाने का दावा पेश कर सकती है बीजेपी अलाकि बीजेपी ये दावा कर रही है कि विधायकों का स्टीफा कॉंग्रिस का ही एक खेल है